इसके लिए क्योंकि नजर आ रहा है मुझे कि ये बहुती महेंगी फिल्म होगी बहुती मुश्किल फिल्म होगी बनाने के लिए इस फिल्म को जरूरत थी ऐसे प्रोडूसर की जो जिसका पूरा भरोसा हो स्कृप पे अशितोष पे और वो फिल्म को क्रेटिव टीम को पूरी तरह सपोर्ट करें अगर ये फिल्म बननी है अगर एस अन एक्टर मुझे इस फिल्म में काम करना है तो फिर इस फिल्म को एक तरीके से बनना चाहिए और वो मैं आज अ प्रोडूसर शायद पूरी कर सकूँगा तो मैंने का ठीके मुझे एक दफ और पूरी स्क्रिप्ट सुनाओं थीस्ती दफ़ा सन अठारा सो तिरानवे चंपानेर और इस दफ़ा मैंने फैसला किया कि मैं अम्मी अबबजान को रीना को और जमु जी को बलाओंगा उनको भी कहानी सुनाओंगा स्क्रिप्ट सुनाओंगा हाँ, राम सिंग सिखाया ये कौन है? कहानी शुरू की नरेशन चलता गया और मैं उनके चेहरे देख रहा था और मैंने देखा कि जिस तरह मेरा रियाक्शन था उसी तरह उनका भी रियाक्शन है वो भी एक्दम इन्वाल हो गए है कहानी में कहानी खतम हुई, अम्मी ने बोला, अबजान ने बोला कि भी बहुत अच्छी कहानी है और आमिर तुम्हे करना चाहिए ये फिल्म तो मैंने सोचा और फिर मैंने आशितोष को कहा के आशू, मैं ये फिल्म कर रहा हूँ ना सिर्फ एज अन एक्टर, लेकिन अज़ प्रोड्यूसर भी मैं ये फिल्म कर रहा हूँ मैं खुद ये फिल्म प्रोड्यूस करूँगा और जब उसने ये कहा तब दो लिए लिए शुरी का दिन था मिलेओ तक निए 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 यादी आश्या को पर्दे कद्लाने का सिल्सला और फिर शुरु हुआ इस कहानी को पर्दे पतलाने का सिल्सला इस असुनिये एंड आज़ प्रोड्यूसर मैंने आशो को सुर्फ एक ही सलहा दी जैसे तुम्हें फिल्म नानी वैसे बनाओ कॉंप्रिमाइज बिल्कुल मत करना जो तुम्हेरा दिल कहे उस तरह से तुम्हें फिल्म नाओ और मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगा मेरी क्रेटिव टीम को जिस टेक्निशन ने पहले जान किया वो थे नितिन चंद्रकान देसाई जो फिल्म के कला निरदेश अबते तो नितिन और मैं हम दोनों निकल पड़े चांपानिर की तलाश में आमिर दूसरे कामों में बहुत बिजी था वो दूसरों की फिल्म में कर रहा था हर तरह के कामों में भसा था कोई ओफिस नहीं था, सेट अप नहीं था, उसे पता ही नहीं था कहा क्या हो रहा है मैंने आमिर से कहा कि अगर तुम फिल्म बनाने के बारे में सीरियस हो तो तुमें पक्का इंतजाम करना होगा तुम ऐसे फिल्म नहीं बना सकोगे मैंने तो एक डीवी जैसे कहती है वैसे बात कहती जिन्दगी में थोड़ा ओर्गनाइज हो जाओ तो ये सोच कर मैंने एक दिन रात को रीना से बात की और मैंने रीना से कहा कि क्या तुम production में मेरी मदद करना चाहोगी तो रीना ने कहा कि मुझे film production के बारे में कुछ जानकारी है नहीं, film making के बारे में कुछ जानकारी है नहीं, मैं कैसे समाल पाऊंगी। मैं एक normal middle class family से हूँ। शादी से पहले filmों से मेरा दूर दूर तक कोई संबन नहीं था। मैंने का मैं हूँ और मैं मदद करूँगा उसके लावा तुम सीख लेना। बस यही मेरी शुरुवात थी। रात में मैंने आमिर से बात की और अगले दिन मुझे सुबह ऑफिस में बिठा दिया गया। और कहा कि अब कुछ करो। चांपानेर के लिए मुझे एक ऐसे जगे की जुरूत थी। एक ऐसे लैंस्कीप की जुरूत थी। जहां कि धर्ती खेती बाड़ी की लगे। लेकिन उसके साथ साथ ऐसा भी लगे कि यहां पर दो-तीन साल बरसात नहीं हुई है। सुखा बढ़ा है। और यह एक कॉंबनेशन बहुत ही मुश्किल है मिलना। खेर हमारी पसंद का गाउं तो हमें नहीं मिला। लेकिन यह सारा सफर मेरे लिए एक गाउं दर्शन जैसा साबित हो। इतने अलग-अलग गाउं देखने को मिले हैं। उनके अलग-अलग रिती रिवाज। उनका रहन सेंड। देखकर ऐसे मैसुस हुआ जैसे आज ही में हम एक अतित में ही रह रहा है। फिल्म पुरानी जमाने की है, लेकिन काम करने का तरीका नए जमाने का। लगान की शूटिंग साड़े चार महेने के लंबे शेडियूल में पूरी की जाएगा डबिंग के बजाए सिंग साउन का इस्तमाल होगा और जोर इस बात पर है कि लगान टीम में सिर्फ ऐसे लोग शामिल हो जो आश्टोष के सपने को अपना समझे लगान में हमने एक चीज़ का ध्यान रखागा कि जो आदमी इस फिल्म में काम करेगा चाहे वो ऐस अन अक्टर हो या आज टेक्निशिन हो ना सिर्फ उसकी काबियत देखी जाएगी लेकिन उसकी लेवल और एक्साइटमेंट देखी जाएगी कि वो कितने जोश में हों कितनी कितनी स्क्रिप्ट उसको पसंद आती है ये एक बहुत ही चालेंजिंग प्रोजेक्ट था ऐसा म्यूजिक जिसमें लोगधुन, वेस्टरन क्लासिकल म्यूजिक और अठारसुनबे वाली फीलिंग हो एक शेडियूल, एकी लोकेशन पर कास्ट और क्रू के सारे लोग इस प्रोजेक्ट के प्लान से भी मैं बहुत इंप्रेस हुआ क्योंकि हम इस तरह से फिल्म बनाती ही नहीं है इसलिए हमारे फिल्म हिंदी फिल्म इंडिस्ट्री में प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को इतना कोई ज्यादा इंपोर्टेंस मान्याता दियाने जाता है स्क्रिप्ट कभी देखने नहीं मिलता है कभी अगर देखने मिलता है तो सेंसर में सब्मेट करते हैं तो तभी एक बाउंड स्क्रिप्ट मिलता है यहाँ आमीर जी नव मेने पहले शूटिंग से नव मेने पहले हम लोगों को बाउंड स्क्रिप्ट दिये हैं और बोल रहे हैं कि प्रोडक्शन हमको प्लान करना है, शबील प्लान करना है धीरे धीरे टीम बनने लगी है भारत की अकेली औसकर विजेता भानू अथया सभी कलाकारों के कॉस्ट्यूम डिजाइन करेंगी क्यानडा की निकोल डेमर्स मेकप डिजाइन करेंगी और पीना रिज्जी बालों को स्क्रीन प्ले में कुमार दवे और संजय दायमा आश्टोष के सहयोगी है और केपी सक्सेना अवधी सम्माद लिखेंगे नकुल काम्टे के कंधों पर सिंक साउंड की जिम्मेदारी है अबास अली मुगल अक्शन सम्मादेंगे डानियल रॉफ ब्रिटन में कास्टिंग डिरेक्टर है और बल्लू सलूजा फिल्म एडिट करेंगे हॉलिवूड से प्रशिक्षित अपूर्वलाक्या फिर्स्ट असिस्टेंट डिरेक्टर होंगे चमतकार हो गया उरे भारत में महीनों घूमने और खोजने के बाद अशुतोर्ष को अपना चमपानेर मिल गया कच में I was shocked I had no word to say to the director इतना एक remote village में even Bombay में मालूम नहीं कि खच जिस कोई village या कोई town है कोई district Bhuj was really a way out place Bhuj हमारे लिए एक अचीब जगे थी किसी को पता भी नहीं था कि वो है कहां बिलकुल रेगिस्तान कोई hotel नहीं आने जाने के लिए ढंकी सुविधा भी नहीं थी और अगर शूटिंग गर्मियों तक चले तो वहाँ 47-48 डिग्रीस टेंपरेचर होगा लोग तो बेहोश हो जाएंगे प्री प्रोडक्शन का काम तेजी से चल रहा है और लोग पागलों की तरह लगे हैं प्रोड़ से गौन गौन है आम तोर पे इंडिया में जो फिल्में बनती है स्क्रीन टेस्ट नहीं होता है और यहां पर एक्टरों को बुरा लगता है कि भाई मैं यह टेस्ट कर रहा है मैं इतना एक्स्पिरिंस्ट आर्टिस्ट हो और जब आप स्क्रीन टेस्ट करते हैं तो आपको फॉरान पता लग जाता है कि यह आर्टिस्ट इस कैरेक्टर में सूट हो रहा है या नहीं हो रहा है नजर के सामने बात आ जाती है तो खेर आशू ने शुरू की अपनी टेस्टिंग और भहुत सारे अक्टरों को टेस्ट किया गुवाल मां क्यों में आशू में देगा गुवाल आज गुवाल में मेरा नसीद बताया है काँ बूल रहा है जड़ मैंनी बुखाब हुवत साह्भ हुवत साह्भ क्यों में देगा क्यों में देगा कास्टिंग के मामले में एक मुश्किल पहलू था अंग्रेजों की कास्टिंग तो इसके लिए हमें लंडन जाना पड़ा है उनकी कास्टिंग के लिए लंडन में कोई जाना पड़ा है